हेलो दोस्तों, नमस्ते, मैं रवि आप सभी को इस नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम इस वीडियो में post matric scholarship के बारे में बात करने वाले हैं। post matric scholarship के तहत यानी कि तीन बहुत बड़ी अपडेट आई हुई है, जिसके बारे में हम इस वीडियो में हर एक अपडेट के बारे में विस्तार में चर्चा करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, इस इसके बारे में हम आपको विस्तार में बताएंगे कि कौन सा अपडेट क्या आया हुआ है। दोस्तों, आप जान रहे हैं कि मतलब कि अभी post matric scholarship केवल एससी और एसटी के लिए यानी कि अप्लाई किया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, अभी यानी कि एससी एसटी का अप्लाई ऑनलाइन हो रहा है और ओबीसी और ईबीसी का अप्लाई अभी नहीं हो रहा है। तो दोस्तों, पहले सूचना निकल कर बताया गया था कि यानी कि post matric scholarship apply करने का लास्ट डेट यानी कि पाँच बारह दो हज़ार बाईस यानी कि पाँच दिसंबर 2022 तक था, लेकिन इसको बढ़ा करके अब इसे इकतीस दिसंबर 2022 तक के कर दिया गया है। आप यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है कि यानी इसे बढ़ा करके इकतीस बारह दो हज़ार बाईस तक यहाँ पे यानी कि बढ़ा करके कर दिया गया है। आप यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, यानी कि शिक्षा विभाग के द्वारा ऑफिशियल नोटिस निकाल करके यहाँ सबको बता दिया गया है कि इसे डेट को बढ़ा दिया गया है। आप यहाँ से देख सकते हैं, आवश्यक सूचना तदप द्वारा सूचित किया जाता है कि अनुसूचित जाति प्रशिक्षकोत्तर छात्रवृत्ति योजना एवं अनुसूचित जनजाति प्रशिक्षकोत्तर छात्रवृत्ति योजना तथा मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति प्रशिक्षकोत्तर छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत शैक्षणिक वर्ष 2022-23 हेतु पीएमएस पोर्टल पर www.pmsonline.bih.nic एवं मोबाइल ऐप के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित करने हेतु दिनांक पाँच बारह दो हज़ार बाईस तक की तिथि निर्धारित की गई थी, लेकिन इसको दिनांक इकतीस बारह दो हज़ार बाईस तक विस्तारित की जाती है। ऑनलाइन आवेदन करने से संबंधित विस्तृत दिशा निर्देश पीएमएस पोर्टल पर उपलब्ध है। यानी कि दोस्तों, यहाँ पे साफ साफ कह बता दिया गया है कि जो इसका डेट है यानी कि इकतीस बारह दो हज़ार बाईस तक बढ़ा दिया गया है। दोस्तों, हमने आपको पहला अपडेट तो बता दिया कि यानी इसको डेट को बढ़ा दिया गया है। दोस्तों, यह डेट केवल एससी और एसटी कैंडिडेट कैंडिडेट के लिए बढ़ाया गया है और ओबीसी का कब यानी कि फॉर्म फिल होना चालू होगा इसके बारे में भी हम बताने वाले हैं। दोस्तों, ओबीसी और ईबीसी का फॉर्म यानी कि अभी जब इससे समाप्त हो जाएगा यानी इकतीस बारह तक का इसका यानी लास्ट डेट है, यह जब बंद हो जाएगा तो हो सकता है कि उसे चालू किया जाए। यानी कि इसके बारे में अभी कोई ऑफिशियल सूचना नहीं जारी किया गया है कि कब ईबीसी और ओबीसी का फॉर्म भरा जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे काफ़ी सारे S C S T candidate हैं जो यानी कि फॉर्म तो अप्लाई रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं, लेकिन फॉर्म अप्लाई करने के लिए लॉगिन करने के लिए जा रहे हैं तो वहां उनको सर्वर एरर का प्रोग्राम का सामना करना पड़ रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं, इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस शो हो जाता है। यहाँ login for already registered, यहाँ पे आपको क्लिक करिएगा तो क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ से देख सकते हैं काफ़ी सारे स्टूडेंट यहाँ पे अपना login आईडी और पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर रहे हैं, तो उनका यानी कि लॉगिन नहीं हो पा रहा है, एरर दिखा रहा है। तो दोस्तों इसका एक प्रॉब्लम है कि यानी जो इस वेबसाइट को मेंशन किया गया है या कहीं ना कहीं इसका जो सर्वर बनाया गया है यह बहुत ही वीक है, बहुत ही कमज़ोर है। इसके कारण मतलब कि इस पर लोड नहीं ले रहा है, जिसके कारण यह सर्वर बेहतरीन तरीके से वर्क नहीं कर पा रहा है। इसका सोल्यूशन दोस्तों कुछ दिन आप वेट करिए, उसके बाद ऑटोमेटिक यह मानो कि फिक्स कर दिया जाएगा। और दोस्तों अगर इससे भी नहीं होता है तो आपको दोस्तों होम पेज पर आ जाना है और होम पेज पर आने के बाद देख सकते हैं आपको यहाँ एक यानी कि इसका ईमेल आईडी दिया गया है। इस ईमेल आईडी पर जो भी आपको प्रॉब्लम हो रहा है उस प्रॉब्लम को यानी कि यहाँ स्क्रीनशॉट ले करके इस ईमेल आईडी पर आप सेंड करिए, जिससे कि क्या होगा कि ये वो लोग जो बनाए हैं सर्वर का इसका जो ऑपरेटर हैं इसे ईमेल को ज़रूर देखेंगे और इसका यानी कि इस सर्वर को फिक्स कर, करने में ज़रूर हेल्प करेंगे। दोस्तों इस यही अपडेट आया था कि यानी कि यही तीन बड़ी अपडेट था कि यानी कि इसका डेट को बढ़ा दिया गया है और ओबीसी और ईबीसी का डेट अभी जारी नहीं किया गया, कब होगा ऑनलाइन शुरू इसका कोई अभी ऑफिशियल सूचना नहीं है। और दोस्तों तीसरा यही है कि login प्रॉब्लम, तो यह कुछ दिन वेट करिए, उसके बाद ऑटोमेटिकली यानी फिक्स कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिए, जिससे कि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे भी इस तरह का सूचना उन्हें भी मिल पाए। और दोस्तों आपके मन में किसी भी तरह का सवाल है, कंफ्यूजन है, तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, उसका रिप्लाई हम जरूर करेंगे। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आपको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।